आज हम आपको बताएंगे रेंज रोवर एभोग कनवर्टेबल के मारे तो यह इंडिया की पहली कनवर्टेबल लग्जरी SUV है जैसे आप यहाँ देख रहे हैं और अगर आप इसकी स्टाइलिंग की बात करें तो फ्रंट में जादा फरक नहीं है यहाँ पे आपका जो फ्रं सोला इवोग को मिले थी और इसको नीचे बंपर पे भी ब्लाक डॉट पार्ट्स दिये हूँ है जो इसे डिफ्रेंटेट करते हैं फ्रंब रेगुलर इवोग और यहाँ पे भी इसको एर स्कूप्स दिये हूँ है पर इसे फॉग लैंप्स नहीं है अब जैसे ही हम इस गा आप दो टाइप के गाडियां मिलती है जो रेगुलर इवोग है उसमें आपको जादा क्रोम दिखता है comparatively और यहाँ पे इस मोर ब्लाक डाउट तो जैसे ही आप और आगे बढ़के मैं आपको यह दिखा हूँ इसके काबिन में कुछ चेंजिस नहीं है इसका इंटीरियल स से आप यह रूफ खोल सकते हो आराम से अब क्यूंकि यह सिर्फ टू डोर वर्जिन है इस विज़ेसे यह एक्सेज दे बैक सीट यह एलेक्रिकली अजिस्टेबल इसमें और पीछे के पासेंजर्स को अब मैंने सीट काफी आगे लिए है फिर भी लिमिटेड स्पेस है इस और यह सीट जो है थोड़ी उठी हुई है अगर आप यह सीट से कंपेर करें ताकि पीछे वालों को भी आगे का विजन मिले और वो भी कंवर्टेबल इंजॉई कर पाए अब टेक्निकली इसमें कुछ फ़रक नहीं है वेन यू कंपेर इट तो रेगिलर रेंजरोवर इव अब जागे थोड़ी ताइट है पीछे भी से ब्लाक डाउट रेंजरोवर दिया हुआ है और इवोक यहां पे रेड में दिया हुआ है तेल लाम्स एग्जाक्ली वैसे ही है जैसे इवोक में आते हैं तो इस बेसिकली देसें कार जो आपने रेंजरोवर इवोक देखी है अपार्ट रॉम देखी है यह एक कनवर्टिबल है और यह एक दूड हो रहे है इसकी प्राइजिग है 69 लाक एक शोरूम और और अरोडी अलमोस 78-79 लाक रख पढ़ जाएगी तो अगर आपको ऐसे और कुछ चाहना है अगर आपको एसे और कुछ चाहना है अबाट देख और यह वेविर सी बैट